नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आपका स्वागत अभिनंदन मेरे इस चैनल खेल ग्रहों का में। हम बात करें राशिफल September- 2019 की और अब बारी है TULA राशि वाले जातकों की। तो माह के आरंभ में ही सबसे अच्छी स्थिति आपकी इस इस माह पर है कि राशि से सेकंड बृहस्पति फाइनेंस मामलों में, आपके कैरियर के मामलों में, हेल्थ के मामलों में सब तरफ आपको सहयोग करेगा, सपोर्ट करेगा। राशि से तीसरा शनि सबसे अच्छी उन्नति और प्रगति के लिए जाना जाता है और साथ में केतु भी विराजमान है। भाग्य स्थान में राहु है और सबसे अच्छी स्थिति यदि है इस माह तो स्थिति है कि राशि से इलेवेंथ हाउस में सूर्य, बुध, मंगल और शुक्र सब के सब एक साथ में इलेवेंथ हाउस में और राशि से ग्यारहवें भाव में सभी ग्रह अपना एक्सट्रीम सक्सेस वाला भाव रखते हैं, अर्थात वहाँ पर सारे ग्रह शुभ भाव ही देते हैं, शुभ फल ही देते हैं। कोई भी कोई भी ग्रह इलेवेंथ हाउस में जाकर के नेगेटिव फल नहीं देता है। जो राशिफल है वो राशिफल मून साइन पर आधारित है, अर्थात आपकी राशि पर आधारित है। जब आप जन्म कुंडली खोलते हैं तो एक तरफ आता है जन्म चक्रम और एक तरफ आता है राशि चक्रम। तो राशि का अर्थ यहाँ पर यही है कि जो तीन लग्न है उसमें से जन्म लग्न को प्रधानता दी गई है, उसके बाद में सूर्य लग्न है और चंद्र लग्न है। जो सुदर्शन पद्धति है उसमें तीनों लग्नों को देखा जाता है, तीनों लग्न से गोचर को, भाव को, इन सबको जाना जाता है। लेकिन ये जो कार्यक्रम है, यह जो प्रोग्राम हमने बनाया है वो मून साइन पर आधारित है, आपकी राशि पर आधारित है, क्योंकि गोचर की गणना राशि से की जाती है। तो अब बात करते हैं सबसे पहला सेक्टर, वो है गेन एंड वेल्थ। तो यहाँ पर राशि से इलेवेंथ हाउस में ही सूर्य भी है। सूर्य जो स्व राशि का है, राशि से इलेवेंथ हाउस में आया हुआ सूर्य आपको अप्रत्याशित लाभ देगा, अनएक्सपेक्टेड गेन देगा। जो आपका पैसा यदि कहीं बकाया है, आने वाला है, आप लोन चाहते हैं, आप कहीं से सपोर्ट चाहते हैं, ये समय आपको सपोर्ट कर रहा है, यह समय आपको सहयोग कर रहा है। लोग भी आपके साथ में जुड़ना चाहेंगे, आपके साथ में आगे बढ़ना चाहेंगे और आपको सहयोग करेंगे। सूर्य का मतलब कॉन्फिडेंस भी है, सूर्य का मतलब अधिकार भी है। जो आपके अधिकार है उनको पाने के लिए यदि आप प्रयास करते हैं तो यह आपको आसानी से उपलब्ध भी हो जाएंगे और साथ ही साथ आपका कॉन्फिडेंस भी बहुत ज़बरदस्त बिल्डअप होगा। अब बात करते हैं मंगल की। मंगल जो कि धन स्थान का अधिपति है, सेकंड हाउस का लॉर्ड है, वो भी इलेवेंथ हाउस में सेवंथ हाउस का लॉर्ड होकर के, सेवंथ हाउस का अर्थ आपका जीवन साथी है और सेकंड हाउस का अर्थ ससुराल पक्ष से भी है। तो ऐसी स्थिति में वहाँ से भी सपोर्ट मिल सकता है, वहाँ से भी सहयोग मिल सकता है, वहाँ से भी आपको गेन मिल सकता है। और कई बार सपोर्ट मिलना भी गेन ही है। गेन का मतलब कोई रुपए पैसे से मत लगाइए।
गेन का अर्थ यहाँ पर यदि आपको कोई सपोर्ट हो जाता है, आपको मोटिवेशनल सपोर्ट मिल जाता है कि कोई बात नहीं, आप आराम से काम कीजिए, जो आप करना चाहते हैं वो करिए, हम आपके साथ में खड़े हैं। यही बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है, यही बहुत बड़ा लाभ है, क्योंकि जब अपने ही आपके साथ में खड़े हों और आपको सपोर्ट कर रहे हों तो उससे बड़ी कोई बात हो नहीं सकती है इस समाज में, इस दुनिया में। अब बात करते हैं बुध की। भाग्य का अधिपति बुध है जो कि इलेवंथ हाउस में गेन स्थान में है, तो यहाँ पे भाग्य और लाभ इन दोनों का संयोग बन जाता है। 10 सितंबर को बुध अपनी उच्च राशि में चले जाएंगे, जो कि ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड भी है, भाग्य के भी अधिपति है, तो यहाँ पे भाग्य की प्रबलता भी हो जाएगी और आपकी यात्राएं भी बहुत होगी, एक्सपेंसेस भी बहुत होंगे, खर्च भी बहुत होंगे, लेकिन वो खर्च कोई न कोई मांगलिक कार्य के लिए, कोई न कोई शुभ कार्य के लिए, कोई न कोई इन्वेस्टमेंट के लिए भी हो सकते हैं। शुक्र, शुक्र जो कि लग्न का मालिक है, आपकी राशि का मालिक है, लग्न का अर्थात यहाँ पर राशि है, राशि का स्वामी राशि से इलेवंथ हाउस में, चाहे वो शुक्र, चाहे वो सूर्य की राशि में, चाहे वो सूर्य के साथ में होने से अस्त है, उसके बावजूद भी राशि से इलेवंथ आया हुआ राशि के गुणों का विकास करेगा, आपकी पर्सनैलिटी में इंप्रूवमेंट देगा, आपका कॉन्फिडेंस बहुत बलवान कर देगा, आपकी सोच बहुत आगे तक चली जाएगी, अर्थात आप जो भी थिंकिंग करेंगे बहुत बड़ा सोचेंगे, बहुत पॉजिटिव सोचेंगे और बहुत ही पावरफुल सोचेंगे। यहाँ पे आपका सर्कल बढ़ेगा, आपकी रेपुटेशन बढ़ेगी, आपकी जान पहचान बहुत ही अच्छे लोगों से, समाज के बड़े लोगों से, समाज के प्रमुख लोगों से हो सकती है। आपका सर्कल बहुत बड़ा हो सकता है, आपकी अप्रोच बहुत बड़ी हो सकती है, आप स्वयं में एक बहुत बड़े व्यक्तित्व के धनी माने जा सकते हैं। आपकी यहाँ पर स्ट्रेंथ या आपका पावर समाज में देखा जाएगा। अब बात करते हैं वेल्थ की। तो यहाँ पर वेल्थ में आप देखिए बृहस्पति विराजमान है। बृहस्पति जो कि फाइनेंशियल स्ट्रेंथ के मालिक हैं, बृहस्पति जो कि संतान सुख देते हैं, मेंटल स्ट्रेंथ देते हैं, साथ साथ में गृहस्थ सुख और संतान सुख के लिए भी जाने जाते हैं। तो राशि से सेकंड बृहस्पति को हमेशा पावरफुल माना जाता है, हमेशा पॉजिटिव माना जाता है, हमेशा शुभ माना जाता है। तो यहाँ पर सेकंड हाउस वेल्थ में भी इंप्रूवमेंट आएगी और वो इंप्रूवमेंट आपके कामकाज से आएगी। अतः जो भी आप कर्म करेंगे, बृहस्पति की सीधी दृष्टि कुंडली में टेंथ हाउस पर है, एट्थ हाउस पर है और सिक्स्थ हाउस पर है। सिक्स हाउस का अर्थ यहाँ पे कर्ज, कंपटीशन, रोग, इन सबसे देखा जाना चाहिए। और एट्थ हाउस का मतलब होता है अकस्मात जो भी प्रॉब्लम होती है उनसे, तो बृहस्पति देख करके उसको भी नियंत्रित करता है, कंट्रोल करता है। तो बृहस्पति जहाँ है उससे ज़्यादा जहाँ देखता है वहाँ अपनी अपनी शुभता बरसाता है या अपना पावर, अपनी स्ट्रेंथ, अपनी सक्सेसफुल दृष्टि, मतलब उसकी दृष्टि में ही अमृत है। तो ग्रहों की दृष्टि में ही बोला जाता है कि विष भी ग्रहों की दृष्टि में, अमृत भी ग्रहों की दृष्टि में। तो जो सात्विक ग्रह है, सबसे पावरफुल ग्रह है, देवताओं का बृहस्पति ग्रह, देवताओं का गुरु जो बृहस्पति है, उसकी दृष्टि कर्म भाव पर भी है। और सेकंड हाउस में बृहस्पति को सबसे ज़्यादा शुभ माना जाता है खानदान के सपोर्ट के लिए, धन और संपत्ति के लिए, साथ साथ में पेरेंटल प्रॉपर्टी के लिए, चाहे कोई वसीयत हो, चाहे विरासत में कोई चीज़ मिले। और इस समय काल में आप अधिग्रहण करेंगे, अपनी कैपिटल को बढ़ाएंगे, अपनी पावरफुल स्ट्रेंथ को बढ़ाएंगे, अर्थात चाहे ऑर्नामेंट्स हो सकता है, चाहे हीरे जवाहरात हो सकते हैं, चाहे सोना चांदी हो सकता है, भूमि संपत्ति हो सकती है, जमीन जायदाद हो सकती है। यदि कोई ऐसा प्रयास भी कर रहे हैं तो ये प्रयास इस माह में आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगा। आपको इस माह में बहुत ज़्यादा एफर्ट करने चाहिए। यदि आपने कोई योजनाएं बनाई हैं, यदि आपके पास पहले से ही कोई प्लानिंग है, आपको उस प्लानिंग पे आगे बढ़ना चाहिए। ये समय आपको अनसक्सेस नहीं देगा, आपको सक्सेस कितनी देगा यह आपके एफर्ट पर डिपेंड करता है, ये आपकी सोच पर डिपेंड करता है, ये आपके कर्म पर डिपेंड करता है। और यदि कर्म करेंगे तो उसका फल निश्चित रूप से आपको पॉजिटिव मिलेगा, सक्सेस के रूप में मिलेगा। आइए अब बात करते हैं परिवार का सुख। तो जो परिवार का सुख है उसका स्वामी शनि है और शनि राशि से अर्थात अपने भाव से ट्वेल्थ हाउस में है, लेकिन राशि से तीसरा शनि सबसे ज़्यादा उन्नति और प्रगति के लिए जाना जाता है। आपको शनि की साढ़े साती 9 सितंबर 2009 से 26 जनवरी 2017 तक थी, जो कि खत्म हो चुकी है, और ठीक उसके बाद में समय उन्नति और प्रगति का ही रहता है। शनि आपकी लाइफ में आप आपको पॉलिश करने के लिए, आपको नया बनाने के लिए, आपकी परीक्षा लेने के लिए आपके जीवन में आता है। तो जो टाइम आपने ये साढ़े सात साल आठ साल आपने देखे हैं, ये आपकी परीक्षा हो चुकी है और इस परीक्षा में आप पास हो चुके हैं, आपने सक्सेस का रास्ता देख लिया है। जो संघर्ष था आपका वो संघर्ष खत्म हो चुका है। और इस समय जो भी समय आप देख रहे हैं 26 जनवरी 2017 से 20 जून 2017 तक और फिर वापस 26 अक्टूबर 2017 से 24 जनवरी 2020 तक जो समय आप देख रहे हैं वो समय उन्नति और प्रगति का है, अचीवमेंट एंड सक्सेस का है। और तेज़ी से जो कुछ भी आपके उस समय शनि के साढ़े साती के काल में सारी चीज़ें धीमी गति से हो रही थी, उतनी ही तेज गति से, उतनी ही स्पीड से हो रही है। और 18 सितंबर 2019 से जब शनि मार्गी हो जाएगा, यह तेजी वापस आपके जीवन में आ जाएगी, क्योंकि मार्च के एंड से जो समय आप देख रहे हैं वो एक प्रकार से वापस स्लो स्ट्रेंथ का आ गया है। सारी चीज़ें आपकी बहुत धीरे धीरे चल रही है, जो कि बहुत उससे पहले बहुत तेज़ गति से चल रही थी, तेज़ गति से उन्नति हो रही थी, तेज़ गति से सक्सेस मिल रही थी, तेज़ गति से लोग आपका सहयोग कर रहे थे, जहाँ भी आप जाते थे वहाँ पर लोग आपका स्वागत करने को आतुर रहते थे। तो ये चीज़ें 18 सितंबर 2019 से वापस आपके जीवन में आ रही है और जो घर और परिवार का सहयोग है वो वापस उतनी ही तेज़ी से, उतना ही अच्छे ढंग से, उतना ही आपको स्वागत के रूप में देखने को मिलेगा। आपके घर वाले ही आपका बखान करेंगे।
आपके माता पिता आपके सम्मान के साथ साथ आपकी प्रशंसा करने में भी आगे रहेंगे और जो घर परिवार है उसमें भी आपको लाभ होगा, चाहे वो भूमि, भवन, वाहन हो, क्योंकि ये जो समय चल रहा है ये समय एक्सपेंसेस का भी है। अर्थात जो ही बुध आगे बढ़ जाएगा वो अपनी उच्च राशि में चला जाएगा, तो वहाँ से आपको फाइनेंशियली गेन के साथ साथ में एक्सपेंसेस का भी मौका मिलेगा और एक्सपेंसेस शुभ होंगे। तो एक्सपेंसेस शुभ हो सकते हैं यदि आपके घर में वाहन नहीं है, अपने बच्चों के लिए कोई वाहन नहीं है, या आप अपने वाहन को एक्सचेंज करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, बहुत टाइम हो चुका है और आपने कोई कोई न्यू टेक्नोलॉजी वाला व्हीकल खरीदना है, ये समय उपयुक्त है और ये होने वाला है। भूमि भवन पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और यदि कोई ऐसे ही सोच है आपको कि आपने अपना मकान बदलना है, जो एट प्रेजेंट आपका निवास है उसको छोड़ करके एक अच्छी जगह पे जाना है या बड़ी कोई कोई बड़ी प्रॉपर्टी आपने एक्वायर करनी है, आपने खरीदनी है, तो ये सही समय है। जब परिवार बड़ा होता है तो हर व्यक्ति सुख सुविधाएं चाहता है, अपने अपने रूम चाहता है या बड़ा स्पेस चाहता है, और ये कोई गलत नहीं है। और आपका समय ऐसा है कि आप जो भी सोचेंगे वह आपकी ज़िंदगी में होगा, जो सपना देखेंगे वो सपना सच हो सकता है, इसलिए सपने देखना मत छोड़िए। तो घर और परिवार में स्थिति बहुत अच्छी है। इस माह में अर्थात September 2019 में मैं आपको कोई भी नेगेटिव बात नहीं बोलने वाला हूं। आपका समय इतना अच्छा है कि आप कोई भी नेगेटिव थिंकिंग, नेगेटिव सोच, नेगेटिव परिणाम नहीं पाने वाले हैं, ये पक्का है। अब बात करते हैं शिक्षा की, एजुकेशन की और संतान सुख की। तो यहाँ पर देखिए कि संतान भाव का मालिक, शिक्षा भाव का मालिक भी शनि है, जो कि राशि से थर्ड है, सबसे ज़्यादा पॉजिटिव पोजीशन पे है, और शनि की तीसरी दृष्टि भी कुंडली में फिफ्थ हाउस पर है। फिफ्थ हाउस एजुकेशन का, संतान का है, तो संतान से संबंधित भी कोई न कोई खुशी मिलेगी, उनकी सक्सेस से भी आप प्रसन्न हो सकते हैं। और यदि आप विद्यार्थी हैं, यदि आपकी एज ठीक एक सामान्य एज जिसको जवानी बोलते हैं उसके आसपास है, तो आप अपनी एजुकेशन में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल स्ट्रेंथ में आ सकते हैं। और स्पेशली जो साइंस के विद्यार्थी हैं, जो रिसर्च के विद्यार्थी हैं, जो इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग, एविएशन इंजीनियरिंग, उनसे रिलेटेड जो भी व्यक्ति हैं वो इस समय ज़्यादा सक्सेसफुल स्ट्रेंथ में रहेंगे, उनको ज़्यादा स्मूथनेस के साथ में सक्सेस मिलेगी। जो कॉमर्स के जो कॉमर्स के स्टूडेंट हैं या जो फाइनेंस से रिलेटेड कोई भी कोर्स कर रहे हैं, डिप्लोमा कर रहे हैं, एमबीए कर रहे हैं, उन लोगों को भी ये समय बहुत अच्छा है, सक्सेसफुल है। ध्यान कहाँ रखना पड़ेगा आपको कि जो भी आर्ट्स से स्टूडेंट हैं, आर्ट्स के स्टूडेंट हैं, कला के स्टूडेंट हैं, या फिल्म लाइन में जो कुछ सीख रहे हैं, चाहे एडिटिंग सीख रहे हैं, चाहे डांसिंग सीख रहे हैं, चाहे एक्टिंग सीख रहे हैं, उन लोगों को इस समय शुक्र जब नीच राशि का हो जाएगा तो थोड़ा अपने ऊपर कंट्रोल रखना पड़ेगा, अपनी संभावनाओं को सीमित करना पड़ेगा, जो आत्मविश्वास है वो आत्म आत्मविश्वास आपका हिले नहीं, इसका ध्यान रखना पड़ेगा। और ये सब कुछ टेम्परेरी होगा। जो नेगेटिव फेस आता है वो भी टेम्परेरी होता है, जो पॉजिटिव आता है वो भी टेम्परेरी होता है। ये राशिफल का उद्देश्य इसीलिए है कि जो कुछ होने वाला है, जो अच्छा होने वाला है, आप उसको जितनी जल्दी हो सकता है अपनी झोली में डाल दीजिए, और जो नेगेटिव है उसको जितना ज़्यादा धकेल सकते हैं, जितना आप उसको कंट्रोल कर सकते हैं, उसको कमज़ोर कर सकते हैं, ये आपके हाथ में है। उपाय अपना काम करते हैं, लेकिन आपकी समझबूझ उससे ज़्यादा काम करती है। तो संतान सुख के मामले में यहाँ पर कोई समस्या नहीं है, एजुकेशन के मामले में यहाँ कोई समस्या नहीं है। जो जो सेक्टर सबसे अच्छा फल पाएंगे उनके बारे में मैंने आपको बतलाया है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट सेक्टर की, वो है रोग, शत्रु, कर्ज। तो बृहस्पति राशि से सेकंड हाउस में सबसे अच्छा माना जाता है और बृहस्पति सेकंड में, फिफ्थ में, सेवन्थ में, नाइन्थ में और इलेवेंथ हाउस में हमेशा शुभ फल देते हैं, शुभ प्रभाव देते हैं। तो यहाँ पर राशि से सेकंड है, इसलिए यहाँ पर बेटर है। 5 नवंबर 2019 तक बृहस्पति आपको शुभ फल देते रहेंगे और 11 अगस्त 2019 को बृहस्पति मार्गी हो चुके हैं, वहाँ से और ज़्यादा बेटर आपको फल देना आरंभ कर चुके हैं। इसलिए यह माह आपके लिए सब प्रकार से बेहतर है। 18 सितंबर को शनि भी मार्गी हो जाएंगे, वहाँ से और ज़्यादा बेटर आपको फल देखने को मिलेगा। तो शत्रुता को लेकर के कोई समस्या नहीं होने वाली है, लेकिन आप अपना आपा खो सकते हैं। आप कॉन्फिडेंस में आकर के, और कॉन्फिडेंस में आकर के लड़ाई झगड़ा मोल ले सकते हैं, क्योंकि मंगल की दृष्टि, मंगल की आठवीं दृष्टि आपके सिक्स्थ हाउस पर है। वहाँ बृहस्पति की भी दृष्टि है, बृहस्पति नियंत्रित करेगा, लेकिन एक बार तो आप उछाल लेंगे, एक बार तो आप अपना गुस्सा, अपना आवेश, अपना क्रोध दिखाए बिना नहीं रहेंगे। उस चीज़ को आपने नियंत्रित करना है और उस नियंत्रित करने के लिए मंगल के उपाय आपको सहायता देंगे। बजरंग बाण का पाठ करें, हर मंगलवार को लाल वस्तुओं का दान करें, यह आपके लिए सबसे ज़्यादा अच्छा है। रोग की जहाँ तक बात करें, रोग से संबंधित ऐसी कोई समस्या नहीं आने वाली है। फिर भी मंगल की दृष्टि के कारण जो हाई ब्लड प्रेशर के रोगी हैं, ठीक, रोगी का अर्थ ठीक एक प्रकार से ये समस्या है आज के जीवन की कि या तो किसी को ब्लड प्रेशर लो की स्थिति में रहता है या हाई ब्लड प्रेशर रहता है। जिनको हाई ब्लड प्रेशर है वो लोग अपने आप को ज़्यादा ध्यान रखें, ज़्यादा केयर करें। और जो सिक्स्थ हाउस है वो पेट का रहता है, आंतों का रहता है, बृहस्पति वहाँ देख रहा है, इसलिए ऐसी कोई समस्या होने वाली नहीं है। फिर भी यदा कदा मौसम के कारण या खान पान के कारण कोई एसिडिटी या कुछ समस्या होती है तो उसका ज़रूर आपने ध्यान रखना है। अपने खान पान पर नियंत्रण करेंगे तो ऐसी कोई समस्या नहीं आ पाएगी। अब बात करते हैं दाम्पत्य सुख की। तो दाम्पत्य सुख का अधिपति मंगल है। मंगल इस समय सेवंथ हाउस से त्रिकोण स्थान में है और साथ ही साथ जहाँ पर सेकंड हाउस है, अर्थात सेवंथ हाउस का जस्ट मारक भाव सेकंड हाउस है। खानदान के विपरीत आप लाते हैं, अर्थात कोई भी आपका जीवन साथी होता है जिसको आप जानते नहीं है, एक एक अलग परिवार से आता है, इसलिए अपोजिट बोला जाता है, इसलिए विपरीत बोला जाता है। और शादी भी विपरीत लिंग से ही होती है, इसीलिए हर लग्न का सातवां भाव उसका अपोजिट होता है। आप देख लीजिए, माता का भाव फोर्थ है तो जस्ट उसके से, उसके सामने वाला भाव अर्थात टेंथ हाउस आपके फादर का है, पिता का है। ठीक, फिफ्थ हाउस संतान का है तो इलेवंथ हाउस संतान के जीवन साथी का है। तो सेवंथ हाउस का लॉर्ड मंगल है, जो कि इस समय जो सिचुएशन है उसकी वो अच्छी सिचुएशन पे है, लेकिन साथ में जो ग्रह सुख का कारक है शुक्र, वो जरूर 9 सितंबर को नीच राशि में जाने वाला है। लेकिन वहाँ जाने के बावजूद भी, नेगेटिव होने के बावजूद भी आपके लिए कमज़ोर नहीं है, क्योंकि राशि से ट्वेल्थ शुक्र सुख सुविधाओं को भोगने का रहता है, एक्सपेंसिव होता है, ब्रांडेड बना देता है, घूमने फिरने को, पार्टी में या कोई क्लब में जाने में, सिनेमा जाने में उस समय उस समय काल में व्यतीत करता है मनुष्य। इसलिए शुक्र को ट्वेल्थ हाउस में नेगेटिव नहीं बोला जाता है, अर्थात अच्छा ही बोला जाता है। जो व्यक्ति प्रेम संबंधों में है, जो व्यक्ति अटैचमेंट में है, रिलेशन में है, उन लोगों को ज़रूर मैं कहूँगा कि 24 सितंबर 2019 से ध्यान रखें, अपने आचार विचार पर भी और होने वाले जीवन साथी पर भी ध्यान रखें, क्योंकि मंगल जो ही सेवंथ हाउस को देखेगा अपनी आठवीं दृष्टि से, वहाँ पर वो मन मुटाव कराएगा, लड़ाई झगड़ा करने का अंदेशा पैदा करेगा। जो शादीशुदा हैं वो भी इस आरोप प्रत्यारोप से, लड़ाई झगड़े से, वाद विवाद से बचने का प्रयास करें। बॉस इज ऑलवेज राइट वाला सिद्धांत हमेशा अपना करके रखें कि जो जीवन साथी घर संभालता है वो हमेशा सही है। तो बहुत सी चीज़ें इमेजिन करने से भी ठीक हो जाती है। हमारे जीवन में जब हम सीखते थे, गणित सीखते थे, तब क्या करते थे, suppose x is equal to zero, तो मान लीजिए कि आपके घर के भगवान आपकी पत्नी आपका जीवन साथी है, आपके बॉस वही हैं, जो वो बोलते हैं वो सही है। तो एक दूसरे को मान सम्मान देने से भी स्थितियां कई बार अनुकूल हो जाती है। मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ कि ये, ये हंड्रेड परसेंट गलत है या हंड्रेड परसेंट सही है, लेकिन मेरी ये थिंकिंग एक प्रैक्टिकल अप्रोच है कि व्यक्ति जब बाहर का काम संभालता है तो अपने घर को अपने जीवन साथी पर छोड़ देना चाहिए कि आप जो फैसला करते हैं वो सही है। ठीक, हो सकता है कभी फैसला गलत भी हो सकता है, तो आपस में मंत्रणा कर लीजिए, लेकिन मंत्रणा आप खुद करें, अपना जीवन साथी के साथ करें, ना कि सारे लोगों के साथ में करें। तो यह सप्तम स्थान का जो मामला है सितंबर में, वो आपके लिए प्रैक्टिकल अप्रोच वाला है, अर्थात पॉजिटिव है, नेगेटिव यहाँ पर भी नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन 24 सितंबर के बाद में हो सकता है कुछ परसेंट नेगेटिव आ सकता है, वो आप जरूर ध्यान रखिएगा। आइए अब बात करते हैं कैरियर की।
तो यहाँ पर कैरियर हाउस पे, टेंथ हाउस पे जो कि कर्म का है, बृहस्पति की सीधी दृष्टि है, अर्थात बृहस्पति की नाइन्थ दृष्टि आपके कर्म भाव पर है जो कि उच्च राशि है, बृहस्पति की उच्च राशि है। ठीक, शनि की सीधी दृष्टि भाग्यस्थान पर है और साथ ही साथ शनि की ट्वेल्थ दृष्टि, शनि की टेंथ दृष्टि यहाँ पर कुंडली में ट्वेल्थ हाउस पर है, अर्थात शनि जहाँ देखता है वहाँ नेगेटिव करता है तीसरी दृष्टि को छोड़ करके। तो जो नेगेटिविटी है, अपमान, अपयश, कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, रोग, एक्सीडेंट, उसको शनि नष्ट कर रहा है। साथ ही साथ बृहस्पति आपके कर्म भाव को उजागर कर रहा है, अर्थात आप नया सोचने के लिए, कुछ न कुछ अपने विंग्स को, पंख को फैलाने के लिए जो कुछ भी बड़ा करना चाहते हैं आप, तो ये बरगद के पेड़ की जैसे जड़ें फैलती है वैसे आप बड़ा हो सकते हैं, वैसे आप योजनाएं बना सकते हैं। यह माह आपके लिए बहुत ज़्यादा पावरफुल है, बहुत ज़्यादा शुभ है, बहुत ज़्यादा विलक्षण है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस के लिए। आप उसकी नींव इस माह में रख सकते हैं। जिन जिन लोगों से मिलेंगे वो लोग आपको जो आइडियाज़ देंगे, जो आपको युक्तियां बताएंगे, वो आपके ज़िंदगी में बहुत काम आने वाली है। बहुत कम बार ऐसा होता है कि सारे ग्रह, मैक्सिमम ग्रह आपको सपोर्ट कर रहे हों आपकी सोच पर, आपके व्यक्तित्व पर, आपके कर्म पर। तो राशि से सेकंड बृहस्पति, राशि से थर्ड शनि, भाग्य भाव में राहु, और राहु की दृष्टि भी लग्न पर है, शनि पर है, और साथ ही साथ फिफ्थ हाउस पर है, बुद्धि पर भी है, और राहु प्लानिंग का अधिपति है। तो यहाँ पर टेंथ हाउस में शनि, टेंथ हाउस में बृहस्पति की दृष्टि के कारण जो आपकी सोच होगी वो फाइनेंशियल स्ट्रेंथ वाली होगी, अर्थात अपने आप को बहुत धनी बनाने में, अपने आप को बहुत रसूख वाला बनाने में जो भी योजनाएं होंगी वो सब के सब आपको सपोर्ट करेंगी, वो सब आपके लिए सक्सेस होंगी। इसलिए आपको बड़ा सोचना चाहिए, बड़ा कुछ करने के बारे में प्लानिंग करनी चाहिए, और जो बिजनेसमैन है उनको एक्सपांशन के बारे में सोचना चाहिए, कुछ और सेक्टर्स के बारे में सोचना चाहिए। ये समय आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर है, ये समय आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, उसको आपने ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना चाहिए। और जो नौकरी पेशा हैं, जो जॉब वाले हैं, उन लोगों को भी यह समय अपने अधीनस्थ कर्मचारी, आपके सहयोगी, आपके साथ काम करने वाले, वो आपको सहयोग प्रदान करेंगे, आपकी सोच को मानेंगे, आपकी प्लानिंग को, आपके आइडियाज़ को महत्व देंगे। यह समय आपके लिए अच्छा है और आने वाला समय आपके लिए और ज़्यादा बेटर हो, हो जाएगा फाइनेंशियल स्ट्रेंथ में, जब बृहस्पति बदल जाएंगे, राशि से थर्ड आ जाएंगे, लेकिन उनकी दृष्टि आपकी राशि कुंडली से इलेवेंथ हाउस पर होगी। इसलिए यदि आप कोई स्विच ओवर करना चाहते हैं, यदि कोई जॉब चेंज करना चाहते हैं, तो यह समय सही है। 5 नवंबर तक जो भी आप अप्रोच कर सकते हैं वो आपको अप्रोच करनी चाहिए, वो आपको वो विचार करना चाहिए जिससे आपको सक्सेस मिले। तो जो लोग जलीय पदार्थों का व्यवसाय करते हैं, जो लोग पानी से संबंधित, समुद्र से संबंधित, डाइविंग से संबंधित, कोई न कोई वाटर बेस्ड प्रोडक्ट का काम करते हैं या डेयरी प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई बिजनेस करते हैं, उन लोगों के लिए ये समय बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल है, बहुत ज़्यादा गेन वाला है। उनको जो भी योजनाएं बनाएंगे, जो भी प्लानिंग करेंगे, वो सब के सब फायदे में जाएगी, वो सब के सब गेन देगी। आइए अब बात करते हैं यात्राओं के बारे में।
तो आपकी राशि कुंडली में यात्राओं का अधिपति बुध है, जो कि इस समय राशि से इलेवेंथ है, उसको अच्छा माना जाएगा, पॉजिटिव माना जाएगा। और आने वाले समय में टेंथ September 2019 को बुध अगली राशि अर्थात अपनी उच्च राशि में प्रवेश कर जाएंगे और इसके फलस्वरूप आपकी छोटी-छोटी यात्राएं बहुत ज़्यादा होंगी, कारोबारी यात्राएं बहुत ज़्यादा होंगी और घूमने फिरने के लिए यात्राएं भी होंगी। तो जो कुंडली में राशि कुंडली में ट्वेल्थ हाउस होता है वो ट्वेल्थ हाउस एक्सपेंसेस का होता है, खर्च का होता है, चिंताओं का भी होता है। लेकिन यहाँ पर राशि कुंडली में उस भाव का अधिपति ही मोस्ट पॉजिटिव होकर के आ जाएगा। सूर्य भी राशि से ट्वेल्थ हाउस में, शुक्र भी राशि से ट्वेल्थ हाउस में, तो यहाँ पर एक साथ में दो ग्रह तो सबसे पहले आ जाएंगे। 9 तारीख को शुक्र चेंज हो जाएगा, 10 तारीख को बुध चेंज हो जाएगा। ये दोनों ही ग्रह वहाँ आकर के सबसे ज़्यादा फायदेमंद स्थिति करेंगे। फिर 17 सितंबर को सूर्य प्रवेश कर जाएगा। सूर्य प्रवेश करने से हो सकता है थोड़ी आपकी चिंताएं एक्सेस हो जाए, चिंताएं स्टार्ट हो जाए, चिंताएं बढ़ जाए, ये हो सकता है। लेकिन जब मंगल राशि से ट्वेल्थ हाउस में आ जाएगा अर्थात 24 September 2019 को, वहाँ से ज़रूर आपको यात्राओं में ध्यान रखना पड़ेगा। आइए अब बात करते हैं उपायों की। तो ठीक, यहाँ पर आपकी राशि का अधिपति शुक्र है। शुक्र से संबंधित जो भी प्रॉब्लम है, जो भी समस्याएं हो, उनके लिए व्यक्ति को लक्ष्मी की पूजा उपासना करनी चाहिए। ओम लम लक्ष्मी नमः, और यहाँ पे श्री यंत्र का जो मंत्र है, ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालय प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीम ह्रीम श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का जाप करें। अष्टलक्ष्मी कवच धारण करें। हर शुक्रवार की शाम को सफ़ेद मीठी वस्तुओं का दान करें। शुक्र का जो मंत्र है अतः शुक्र का बीज मंत्र है ओम द्राम द्रीम द्रोम स शुक्राय नमः, उसका जाप कर सकते हैं। शुक्र यंत्र या लक्ष्मी यंत्र या श्री यंत्र के साथ में आप हीरा जड़वाएं, सफ़ेद ओपल जड़वाएं या जरकन जड़वा करके भी पहन सकते हैं। अपनी राशि का यंत्र, साथ साथ में अपनी राशि का 15 का यंत्र, साथ में लक्ष्मी चौंतीसा यंत्र भी आप पहन सकते हैं। जो भी आप कॉम्बिनेशन करें वो आप अपनी राशि का यंत्र पहन करके भी होने वाले जो भी बुरे प्रभाव हैं, नेगेटिविटी है, उसको कंट्रोल कर सकते हैं, उसको नियंत्रित कर सकते हैं। आपको यह हमारा कार्यक्रम, हमारा एपिसोड कैसा लगा? आप आने वाले समय में कौन से विषय पर एपिसोड देखना चाहते हैं, किस विषय पर विश्लेषण चाहते हैं, उसके बारे में हमें बतलाइए। हमारे कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट कीजिए और जो आलोचनाएं हैं वो भी निसंकोच उसमें लिख सकते हैं, कोई बिना समस्या के। अर्थात आप जो लिखेंगे उसको पढ़ करके हम जान पाएंगे कि आपको क्या अच्छा लगा और क्या बुरा लगा है, तो शायद हम उसमें और सुधार करके आपके लिए उपयोगी प्रोग्राम बना पाएँ। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना, अपने बच्चों का और घर के बुजुर्गों का ख्याल रखें और अपने आसपास सफाई रखें। नमस्कार।